सुशांत सिंह राजपूत सुसाइड केस में उनकी गर्लफ्रेंड रिया चक्रवर्ती को लेकर चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। कोटक महिंद्रा बैंक से अभिनेता के खाते की डिटेल सामने आई है, जिसके अनुसार पाँच बार पूजा पाठ के लिए करीब तीन लाख रुपए का पेमेंट किया गया है। पंडित को भी पैसा ट्रांसफ़र किया गया है। सुशांत के परिवार का आरोप है कि रिया ने इस पैसे का इस्तेमाल अभिनेता पर जादू टोना कराने के लिए किया है। कोटक महिंद्रा बैंक से सुशांत के खाते के जो पेपर आए हैं उसमें 2019 में 14 और 22 जुलाई, इसके बाद 2, 8 और 15 अगस्त को सुशांत के कार्ड से पूजा पाठ सामग्री के लिए पैसे का भुगतान हुआ है। 15 अगस्त के बाद कोई पैसा इस तरह से काम में नहीं निकाला गया है। रिपोर्ट्स में तारीख दर तारीख पाँचों बार के रकम की जानकारी साझा की गई है। 14 अक्टूबर 2019 सुशांत के बैंक खातों में चार दशमलव छः चार करोड़ रुपए का बैलेंस था, जो महज 90 दिन में घटकर एक दशमलव चार करोड़ रुपया ही बचा। जो सुशांत के खाते से निकाले या ट्रांसफ़र हुए, उसका ज़्यादातर इस्तेमाल रिया चक्रवर्ती और उनके परिजनों के लिए हुआ। कुछ खर्चों के डिटेल्स इस प्रकार हैं। 14 अक्टूबर 2019 को बैलेंस चार दशमलव छः चार करोड़ रुपए थे। 14 अक्टूबर को रिया के भाई शोवित के अकाउंट में इक्यासी हज़ार नौ सौ एक रुपये ट्रांसफ़र हुए। 15 अक्टूबर को चार दशमलव सात लाख रुपया रिया के भाई शोवित के होटल खर्च के लिए भेजा गया। 15 अक्टूबर 2019 को चार दशमलव तीन लाख रुपए दिल्ली के होटल ताज में रहने के लिए भेजा गया। 16 अक्टूबर 2019 को रिया और शोवित के लिए दिल्ली की हवाई टिकट के लिए छिहत्तर हज़ार रुपये भेजे गए। इसके अगले कुछ दिन तक अलग-अलग अमाउंट के जरिए लाखों रुपए का ट्रांजैक्शन हुआ। 14 नवंबर 2019 को रिया के नाम पर डेढ़ लाख रुपए का ट्रांजैक्शन हुआ। 20 और 21 नवंबर 2019 को रिया के मेकअप और शॉपिंग पर पचहत्तर हज़ार रुपये खर्च हुए। 24 नवंबर 2019 को रिया की शॉपिंग पर बाईस हज़ार दो सौ बीस रुपये खर्च हुए। 25 नवंबर को इसी खाते से रिया के भाई के ट्यूशन के फीस भी दी गई थी। सुशांत के खाते से कई ट्रांजैक्शन हुए जो रिया और उनके फैमिली मेंबर्स के नाम पर थे। एक बड़ा अमाउंट कैश के रूप में भी निकाला गया, लेकिन इसकी वजह पता नहीं चल सकी। रकम का एक बड़ा हिस्सा सुशांत के निजी खर्चों और टैक्स पेमेंट के रूप में हुआ था। एक दशमलव पाँच करोड़ रुपए से ज़्यादा भुगतान उन्होंने जीएसटी के रूप में भी किया था। सुशांत की फैमिली का दावा है कि अभिनेता के खाते में पंद्रह करोड़ रुपए का लेन देन रिया और उनके करीबियों के लिए हुआ। उनके वकील विकास सिंह ने एक बातचीत में कहा कि पुलिस को सुशांत के फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन की जांच करनी चाहिए। सुशांत पूरी तरह रिया के कंट्रोल में थे। उनके क्रेडिट कार्ड्स भी रिया ही इस्तेमाल कर रही थी। हालांकि रिया का कहना है कि वे और सुशांत लिव इन में थे। उन पर लगाए गए सारे इल्ज़ाम बेबुनियाद है।
पिछले दिनों सुशांत के सीए रहे संदीप श्रीधर ने उनके परिवार के आरोप को नकारा था। श्रीधर ने कहा था कि सुशांत आम लोगों की तरह शॉपिंग, किराया और दूसरी चीज़ें जैसे कि साथ साथ यात्रा पर पैसे खर्च किया करते थे। उनकी इनकम इतनी नहीं थी जितनी दावा किया जा रहा है। पिछले एक साल से उनकी कमाई कम हो गई थी। हालाँकि रिपोर्ट्स की माने तो साल भर पहले संदीप श्रीधर को रिया के भाई ने सुशांत के यहाँ अपॉइंट किया था। परिवर्तन निदेशालय ईडी ने 31 जुलाई को रिया चक्रवर्ती के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का केस भी दर्ज किया है। रिपोर्ट्स की माने तो अगले हफ्ते उन्हें समन भेजा जाएगा। रिया ने संदिग्ध लेन देन के बारे में पूछताछ की जाएगी। इसके साथ ही उनके खर्चों, फर्म्स और बैंक खातों की जांच भी की जाएगी। 25 जुलाई को पटना के राजीव नगर पुलिस स्टेशन में सुशांत के पिता के के सिंह ने रिया के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई। इसमें उन्होंने कई आरोप लगाए। इनमें से एक में उन्होंने दावा किया कि सुशांत के खाते में 17 करोड़ रुपए थे और पिछले एक साल में इसमें से 15 करोड़ रुपए निकाले गए हैं। जिन जगहों पर यह पैसे ट्रांसफ़र हुए, उनके बेटे का उससे कोई लेना देना नहीं था। के के सिंह ने सभी खातों की जांच की मांग की है।